हेलो दोस्तों कैसे हो आप में हूँ आपका अपना दोस्त पर्वेज मिर्जा और आप देख रहे हैं टेक्निकल और केसे किया जाता है तो चलिए देखे और सीखे तो देखे एक इंच में 8 सूत होते हैं और एक इंच में 2.54 म होते हैं एक इंच में 25.4 mm होते हैं एक सूत में 3.17 mm होते हैं एक फुट में 12 इंच होते हैं एक याड में 36 इंच होते हैं और एक याड में 3 फुट होता है तो अगर कोई इंसान, कोई भी काम करने वाला आदमी अगर साइज लिखता है, तो वो कैसे लिखता है, आप देखें, 1 x 8, 2 x 8, 3 x 8, 4 x 8, 5 x 8, 6 x 8, 7 x 8, 8 x 8, तो देखें, 1 x 8 का 3.17 mm हो गया, 2 x 8 का बराबर हो के 1 x 4 हो गया, 3 x 8 का 9.68 mm हो गया, 4 x 8 का 1 x 2 हो गया, यानि के 1.5 इंच हो गया, इसी तरह 5 x 8 का 6 x 8 का 3 x 4 हो गया, 7 x 8 का 8 x 8 का 1 इंच हो गया, यानि के 25.4 mm, तो अब देखें, अब मैं आपको बताता हूँ मिटर के बारे में, यह भी तक जो मैंने आपको बताया, नॉर्मली यह फूटो के बारे में बताया, यह सब फूटो में आता है, तो मैं आपको मिटर में बताता हूँ मोटा मोटा क्या होता है, देखे, वन मीटर में 49.37 इन्च होते हैं और एक मीटर में 3.28 फूट होता है और एक मीटर में 100 cm होते हैं और एक मीटर में 1000 mm होते हैं यानि कि मैं में भी बोलते हैं एक मीटर में 1.09 यार्ड होता है और एक मीटर में 0.001 किलो मिटर होता है तो दोस्तों यह मैंने आपको बताया है किस में क्या और कितना होता है तो मैं आपको इसका यूज बताता हूँ कौन किस तरह से और कहां किसका यूज होता है तो देखे, normally, meter का use लोहा का काम करनेवाले वाले लोग करते हैं उतके बाद foot का use लखडी का काम करनेवाले यूजर करते हैं yard, inch, or cm इसका use कपड़ा सिने वाले लोग यूजर करते हैं तो इसी तरा से हर जगा पर अलग-अलग से use किया जाता है तो दोस्तो आपको मेरा वीडियो कैसा लगा अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो मेरे वीडियो से कुछ सीखने को मिला हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेर कीजिए और मेरे चैनल को सबस्क्राइब भीजिए तो मिलते हैं नेक्ट वीडियो में इसी तरह से एक नए टोपिक के साथ तो जब तक के लिए खुश रहिए